Very good morning to all of you. Today we are going to start a new topic that is welding. तो welding के अंदर में हम एक पूरी सीरीज करने वाले हैं जिसके अंदर में हम different types of welding को डिस्कस करेंगे डिटेल में, प्लस उनकी एप्लीकेशंस को डिस्कस करने वाले हैं, साथ ही साथ उनके क्या प्रॉज एंड कॉन्स है, कब कौन सी welding हमें काम में लेनी है उसको भी हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं।
सब्सक्राइब कीजिए Vinod Verma चैनल को और बेल आइकन को दबाइए ताकि आप तक पहुंचे सभी लेटेस्ट टेक्निकल और इन्फॉर्मेटिव वीडियो सर्वश्रेष्ठ ऑडियो और वीडियो क्वालिटी में।
तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि welding होता क्या है। So welding is a process of joining two materials with the help of heat और प्रेशर और बाय सम अदर मींस। तो देखिए इसमें दोनों चीजें यूज हो सकती है, या तो आप हीट के माध्यम से दो अलग-अलग मटेरियल्स को ज्वाइन करें, या फिर आप प्रेशर के थ्रू, यानी कि दोनों साइड से आप फोर्स लगाएंगे और उनको आप जो-, जोड़ेंगे तो उसके थ्रू भी welding हो सकती है, या कोई और भी तरीके हो सकते हैं जिसके थ्रू आप उन दोनों मटेरियल्स को ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है। The cost of welding is very less as compared to other processes and forms a strong joint. तो देखिए जो अदर टाइप की जॉइंट्स होते हैं वो थोड़े महंगे पड़ते हैं कंपेयर टू योर welding. तो welding सबसे सस्ती पड़ती है, इसीलिए सबसे ज्यादा इसको यूज किया जाता है। For this reason it is largely use in the following fields of engineering. तो हम एप्लीकेशन देखते हैं कहाँ कहाँ पर होती हैं। सबसे पहला जो एप्लीकेशन है वो है manufacturing of machine tools, auto parts, cycle parts. तो ऐसी बहुत सारी इंडस्ट्रीज है जहां पर हम इनको यूज करते हैं डे टू डे लाइफ में, और वहां पर हम लोग welding को, अ, बहुत ज्यादा प्रीफर करते हैं। सेकंड जो है वो है fabrication of farm machineries and equipment. तो आप देखते हैं खेतों में जितने भी मशीनरी होती है, इक्विपमेंट होती है, वहां पर भी सबसे ज्यादा welding process ही काम में लिया जाता है। थर्ड जो चीज है वो है fabrication of building, bridge, ship. तो हम देखते हैं जो भी ब्रिज बनते हैं या बिल्डिंग्स बनती हैं वहां पर भी जितना भी लोहे को लोहे से ज्वाइन करना होता है हम लोग वहां पर भी welding को ही प्रीफर करते हैं। इसी तरह से construction of boiler, furnaces, railway, cars, aeroplanes, rock missiles, यहाँ तक कि हम लोग रॉकेट्स वगैरह में भी इन्हीं को यूज करने की कोशिश करते हैं welding को, बिकॉज एक तो जॉइंट बहुत ज्यादा इसका परफेक्ट होता है, दूसरा लीकेजेस के चांसेस बहुत कम होते हैं यदि हम प्रॉपर welding करते हैं तो, तो इसलिए भी हम लोग इसको ज्यादा प्रीफर करते हैं। फिफ्थ जो, अ, इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है वो है manufacturing of television sets, refrigeration, kitchen cabinets etcetera. तो ऐसा नहीं है कि बड़े-बड़े ही डिवाइसेस में हम welding यूज करते हैं, बहुत छोटे-छोटे डिवाइसेस, शीट मेटल्स में भी हम welding यूज करते हैं। जे आप हम आगे डिटेल में डिस्कस करेंगे। spot welding तो काफी काम में लेते हैं यहाँ पर।
तो I hope all of you have understand the complete detail of this coming up session, और आप लोग इस पूरी प्लेलिस्ट को देखना पसंद करेंगे। साथ ही साथ में जो भी आप लोगों की प्रॉब्लम्स हैं या जो भी आप लोगों को और कुछ जानना है वो आप अपने कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। तो thank you so much for being with me.